रुक करने का हम हमारी एक्सक्लूसिव बातचीत हुई है। yami gautam यानी article 370 पर एक फिल्म बनी है, उस विषय पर आदित्य धार और yami gautam दोनों एक साथ। देखिए हमारी एक्सक्लूसिव बातचीत। दोनों का अभिनंदन है। आ, न्यूज़ 18 पर मेरा सबसे पहला सवाल तो आपसे यही है कि आप सब, आपने एक बहुत बड़ी फिल्म बनाई है article 370, बॉक्स ऑफिस पर यह अच्छा कामकाज भी कर रही है, लेकिन इस फिल्म बनाने की आपके लिए मजबूरी थी या जरूरी थी?
ये आ, जो कहानी थी या जो article 370 एब्रोगेट हुआ था वो एक बहुत ही इमोशनल मूवमेंट था। एक एक ऐसा मूवमेंट था जो बचपन से हम सुनते आ रहे थे कि कश्मीर में क्या क्या प्रॉब्लम है, देखी भी है, फर्स्ट हैंड देखी थी। तो कहीं ना तो कहीं जब ये एब्रोगेट हुआ तो वो दिल भर आया, इमोशनल हो गए। बट ये पता था ये एब्रोगेट किस तरीके, ये एब्रोगेट हुआ है, मगर ये नहीं पता था कि किस तरीके से हुआ है। और कहीं कहीं ना तो कहीं एक डेढ़ साल पहले एक मेरे जर्नलिस्ट मित्र हैं जिन्होंने मेरे को काफ़ी डिटेल में बताया था कि ये कैसे हुआ था, कैसे प्लानिंग हुई थी और कैसे एग्जीक्यूशन हुआ था। और वहाँ पे मेरा थोड़ा सा इंटरेस्ट जागना शुरू हुआ और हम इन लिटरली इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट की तरह उसको इन्वेस्टिगेट करने लगे।
जी।
जब रिसर्च तैयार हुआ तब हमें समझ में आया कि यार ये कहानी तो दुनिया के सामने लानी ही चाहिए।
जी यामी, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि अ, अभी आदित्य ने बताया कि क्या, क्या कारण रहे कि इस फिल्म को बनाया, लेकिन इस फिल्म की अगर मैं बात करूं खासतौर पर तो अल जिहाद के नारे लगते हैं, हर घर से निकले का बुरहान जैसे नारे लगते हैं। क्या आपको मानते हैं, क्या आप मानती हैं कि इन सब चीजों से बचा जा सकता था, क्योंकि इसको लेके कंट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है? इस विषय पर आप क्या कहना चाहती हैं यामी?
देखिए, क्योंकि, क्योंकि फिल्म, अ, अ, जैसे, ज-, अ, हम यही कह रहे हैं, फिल्म रियल इंसिडेंट्स पे, रियल ट्रू इंसिडेंट्स पे आधारित है, तो ऐसा, ऐसा नहीं हो सकता कि हम सिर्फ एक ही, अ, जी,
और रियल में तो ये नारे लगे ही थे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ये सारी इंफॉर्मेशन, ये सारी वीडियोस पब्लिक डोमेन में हैं।
बिल्कुल।
और अगर आप फुटेज देखें जो फिल्म के शुरुआत में जो, अ, जो इतिहास भी अगर आप देखें से आज तक, वो सब रियल फुटेज है, वो हमने कुछ शूट नहीं किया है, वो सब पब्लिक डोमेन है, इनमें इंफॉर्मेशन है। तो अगर ये, ये जब बताने के लिए कि 370 क्या है, क्या क्यों ज़रूरत, ज़रूरी थी, ज़रूरी था इसे हटाना, वो बहुत ज़रूरी है, अ, जो, अ, ये बताने के लिए, अ, कि क्या हो रहा था।
आदित्य धार, ये सवाल आपसे है मेरा, जब आदित्य इसको प्रोपेगेंडा फिल्म कहा जाता है तो आपके मन में क्या आता है, आपकी तरफ से जवाब क्या आता है? ये कहा जाता है कि ये प्रोपेगेंडा फिल्म है, 2024 के चुनाव से पहले आई है, नरेंद्र मोदी को फायदा करने के लिए आई है। इस विषय पर बतौर प्रोड्यूसर आपका रिएक्शन क्या है, क्योंकि सबसे ज्यादा तो आप जवाब दे होंगे फिर।
नहीं, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि जो हमारी करंट गवर्नमेंट है, उनको ऐसी छोटी फिल्म की ज़रूरत नहीं है अपने इलेक्शन जीतने के लिए, वोट्स पाने के लिए। उन्होंने अपनी तरफ से बहुत ही अच्छा काम किया है जो कि सबके सामने बिल्कुल साफ-साफ नज़र आ रहा है। आ, कश्मीर की अगर आप आज की डेट में आप कश्मीर जाते हैं और सिचुएशन देखते हैं तो 2019 से पहले और 2019 का कश्मीर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो हमने एक कहानी बताई है जो कि सत्य घटनाओं पे से प्रेरित है और आपके पास रिज़ल्ट आपकी आंखों के सामने है। कोई ऐसा आदमी जो इसको प्रोपेगेंडा बोल रहा है, क्या वो ये कहना चाहता है कि 2019 से पहले जब कश्मीर में पत्थरबाजी होती थी या मिलिटेंट्स आर्मी वालों को मारते थे तब कश्मीर ज़्यादा बेहतर था और अब अब ख़राब हो गया? ये प्रोपेगेंडा मुझे आज तक ये नहीं समझ में आया कि किस बात से कह रहे हैं प्रोपेगेंडा।
जी, ये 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 बड़ी इंपॉर्टेंट बात आप बता रहे हैं, लेकिन लेकिन इस सवाल, एक और सवाल है, क्योंकि गल्फ कंट्रीज में ये फिल्म बैन हो गई है, यानी मिडिल ईस्ट में इस फिल्म को बैन कर दिया गया है।
ये जो
इसको जब आपको ये खबर पता लगी तो उस पर आपका रिएक्शन क्या था? यामी, आदित्य बोथ, और डायरेक्टर साहब से भी ये सवाल मैं पूछूंगा। या आदित्य धार, पहले आप बताइए जरा, जब बैन कर दिया गया गल्फ में इस फिल्म को।
सी बिल्कुल हमें एक्चुअली काफ़ी आश्चर्य हुआ, हमें समझ में नहीं आया कि इसका क्या रीज़न था, बिकॉज़ जो फिल्म है वो टेररिज्म के ख़िलाफ़ है। वो बताती है कि कैसे इंडिया में, कश्मीर में कैसे article 370 को इस्तेमाल किया जा रहा था अलगाववादी ग्रुप्स के द्वारा या कुछ करप्ट पॉलिटिशियंस या ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा टू सेफ गार्ड देमसेल्व्स। उसके पीछे छुप के वो गलत काम कर पा रहे थे और उनको कुछ कॉन्सिक्वेंसेस या कुछ किसी उस गलत काम की कोई भरपाई नहीं करनी पड़ रही थी।
जी।
तो मुझे काफ़ी सरप्राइजिंग लगा क्योंकि उरी रिलीज़ हुई है गल्फ़ में, ज़ीरो डार्क थर्टी रिलीज़ हुई है गल्फ़ में, तो मुझे ये लगा कि हमारी फिल्म में ऐसा क्या था जो गलत था, बिकॉज़ ये टेररिज्म के ख़िलाफ़ है और जहाँ तक मुझे पता है कि सारी इस्लामिक कंट्रीज़ टेररिज्म के ख़िलाफ़ है। तो मुझे ये समझ में नहीं आया कि ये आ, आ, ये इसको इसको बैन करने का क्या रीज़न था। वो थोड़ा सा सरप्राइजिंग था हम सबके लिए।
ये एजेंडा, ये देखिए देखिए yami gautam, आ, क्या आपको लगता है ये एजेंडा ग्लोबल है, इसी वजह से इत, इतने शार्प अटैक आ रहे हैं? ये फिल्म छोटी जरूर है लेकिन इसका हल्ला बहुत है। ये फिल्म छोटी जरूर है लेकिन इसकी कहानी बहुत बड़ी है। ये फिल्म छोटी जरूर है लेकिन धारा 370 का हटना इस देश के अंदर ऐतिहासिक रहा है और ये फिल्म भी ऐतिहासिक है क्योंकि ये कोई सामान्य फिल्म नहीं है, एजेंडा ग्लोबल है।
जी अम, जी आ, बिल्कुल है, बिल्कुल है और हर एक को इफेक्ट करता है कहीं ना कहीं। आ, कश्मीरी, नॉन कश्मीरी, जो आ, जो शांति चाहता है, जो अमन चाहता है, जो टेररिज्म के खिलाफ है। तो सच में ये आ, मैंने इनफैक्ट दो बार पूछा कि आर यू श्योर, क्योंकि मुझे यकीन नहीं हुआ कि क्यों ये फिल्म बैन होगी, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है। हमारे देश में ऐसा कोई विवाद नहीं है इस फिल्म को लेके। ऑफ कोर्स चर्चा है और जो चर्चा होनी भी चाहिए, क्वेश्चन सवाल होने चाहिए, अच्छे सवाल होने चाहिए।
यामी, आपसे सवाल पूछना चाहूंगा कि सचिन तेंदुलकर हाल ही में कश्मीर के दौरे पर थे और वो क्रिकेट खेलते हुए उनकी तस्वीरें बड़ी वायरल हुई, तो कश्मीर में आपने तो शूटिंग भी करी है, तो क्या आपको महसूस हुआ और आज के कश्मीर के लिए आप क्या कहना चाहेंगी, 370 हटने के बाद वाले कश्मीर के लिए?
आ, जी, जब हमने लैंड किया कश्मीर में और अपना नेशनल झंडा देखा, अपना राष्ट्रीय तिरंगा, बहुत अच्छा लगा।
जी,
वो कहीं भी देखते हैं बहुत अच्छा लगता है, खासकर जब वहाँ देखा तो बहुत अच्छा लगा। ये मेरा पहला थॉट था। दूसरा, आ, मैंने सोचा नहीं था वहाँ मुझे ट्रैफिक जाम मिलेगा, क्योंकि टूरिज़्म इतना था, टूरिस्ट बसेस इतनी थी। मैंने कहा ये क्या हो रहा है? तो मैम टूरिस्ट बहुत ज़्यादा है ना, तो इसलिए मैंने कहा अच्छा ये तो चलो अच्छी बात है। तो धीरे धीरे करके एक होता है आपको ऑन ग्राउंड इंफॉर्मेशन यहाँ से मिल रही है। फिर आ, हम लोग जब शूट करने लगे, आ, जब जो क्रू होता है या जिस दिन आपकी छुट्टी होती है, आपकी टीम बाहर जाती है, घूमती है और, और सब एक दूसरे से पूछ रहे हैं, अच्छा लोकल्स ऑफ कोर्स वो जिज्ञासा तो है, हमने किसी को बताया नहीं है हम, हम क्या फिल्म शूट कर रहे हैं, हम, क्योंकि आप नहीं चाहते किसी तरह का कोई जस्ट पोटेंशियली भी कोई आ, कोई खनन आए कोई काम में। तो आ, जब, जब लोकल वहाँ के थे उनके मुंह से सुना, मेरे, मेरी गर्दन हल्की सी मुड़ी। मुझे याद है कि 370 के बाद ना कुछ 3-4 साल से आ, काफ़ी बेहतर हालात हैं, टूरिज्म बढ़ रहा है, आ, पथराव, जी
ये वहाँ के लोकल्स ने बोला, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रही हैं आप।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
बिल्कुल बिल्कुल पथराव कम है। मैं बच्चों को स्कूल जाते हुए देख रही हूँ,
मतलब स्कूल्स खुले रहते हैं, कोई इंटरनेट की आ, कोई इंटरनेट बैन नहीं होता है या पथराव बिल्कुल ख़त्म हो गए, ऑलमोस्ट हाँ बिल्कुल डाउनटाउन कश्मीर जहाँ पे कुछ साल पहले तक अथॉरिटीज़ अलाउ नहीं करती थी अंदर जाना, खुद नहीं जा पाती थी, वहाँ पे हमने जाके शूट किया।
कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग जहाँ शूट कर रहे थे वो आ, जी।
ढाई सौ ढाई सौ लोग थे वहाँ पे हमारे शूटिंग में और मजाल है कोई एक छोटा सा भी इंसिडेंट हुआ हो। इनफैक्ट हमारे को लोकल कश्मीरियों ने इतना सपोर्ट किया, apart from J and K police and C R P F and local administration, जो लोकल कश्मीरीज थे उन्होंने इतना हमारा आदर सत्कार किया कि बिल्कुल ही वो कहते हैं ना कि गदगद हो गए।
जी।
तो बहुत खुशी मिली और खुले जाते थे हम, मंदिर गए, खीर भवानी, जीठियर, शंकराचार्य मंदिर गए सारे, डल लेक पे घूमे, कोई कहीं पे कभी ऐसा फीलिंग नहीं आया कि नहीं यार यहाँ पे थोड़ा सा डर लग रहा है या कुछ कुछ कोई कुछ कर देगा।
जी।
डेवलपमेंट इतनी हो रही है कश्मीर में, सड़कें बन रही हैं, रेलवे ट्रैक्स बन रहे हैं।
ये बड़ी, ये बड़ा, ये बड़ा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पहलू है। ये इस समय हमारे माध्यम से, हमारे नेटवर्क के माध्यम से आपको करोड़ों व्यूअर्स देख रहे हैं, डिजिटली भी और चैनल के माध्यम से भी। तो ये पता लग रहा है कि कश्मीर कितना सामान्य हो गया है। धारा तो धारा 370 हटने के बाद स्थितियां कैसी हुई हैं। यामी, प्रधानमंत्री मोदी ने भी इस फिल्म की तारीफ करी और कहा कि ऐसी फिल्में बननी चाहिए।
जी, वो जो स्पीच दे रहे थे, जो मैंने सुना पूरा, ऑफ कोर्स मुझे बहुत अच्छा लगा। हमने तो you know सारे वो दिन याद आ जाते हैं बचपन से लेकर आज तक, जहाँ आपको लगता है अभी भी कितना अचंभा महसूस होता है कि अच्छा इतने बड़े हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर और हमारी छोटी सी फिल्म के बारे में वो जानते हैं क्या वो, और जिसका मैं एक छोटा सा हिस्सा हूँ, तो बहुत अच्छा लगा, हमारे लिए बहुत गर्व की बात है।
जी। नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस संवाद को करने के लिए, एक साक्षात्कार को करने के लिए। Thank you so much, pleasure having you. तो फिलहाल व्यूअर्स, टक्कर के आज के एडिशन में, मंडे एडिशन में फिलहाल इतना ही। आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद।